Good morning दोस्तों, मेरा नाम Sandeep Kumar Reddy from Engineers Competitive Training Academy. आज हम लोग डिस्कस करेंगे CISF tradesman के बारे में, जिनका एग्जामिनेशन 21 तारीख यानी मार्च इसी महीना 2021 में एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों। अलग अलग एग्जामिनेशन सेंटर्स आप लोगों को अलॉट किया गया है और आप लोगों जो भी एडमिट कार्ड है डाउनलोड भी कर लिए होंगे। और आप लोगों को जो भी उस पर जो काम का काम का करना है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और रिटन एग्जामिनेशन स्ट्रैटेजी जो कि टेन डेज़ का स्ट्रैटेजी हम आप लोगों को बताएँगे किस हिसाब से पढ़नी है। आप ध्यान से इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। और कैसे सिलेक्शंस एग्जामिनेशन में जाने के बाद किस हिसाब से आप सेक्शन वाइज सेलेक्ट करनी है, कौन सी पहले अटेम्प्ट करनी है, कौन सी सेक्शन को आपको चुना है और कम टाइम के अंदर आपको काम कर, ख़त्म करना है, क्या क्या आप लोगों को कैरी करना है और नेगेटिव मार्किंग्स के बारे में, साथ में एडमिट कार्ड्स के जो भी डाउनलोड किया आपने इंकजेट प्रिंट लिया हुआ है उस पर कैसे साइन और सिग्नेचर के बारे में और साथ में फ़ोटोग्राफ के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और क्वेश्चन पेपर का जो सॉल्यूशंस है, जिस दिन एग्जामिनेशन होंगी उस दिन आप लोग मुझे उस क्वेश्चन पेपर में जो भी मेमोरी बेस्ड आप मुझे भेजेंगे तो हम आपको उसी दिन अपलोड भी करेंगे। तो, तो उसके लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और रिटन एग्जामिनेशन स्ट्रैटेजी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको स्ट्रैटेजी किस हिसाब से अडॉप्ट करनी है। एक डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं नीचे, उस पर आप जाइए, उस लिंक पे आप ज्वाइन हो सकते हैं। मेरा टेलीग्राम ग्रुप पे CISF tradesman के टेलीग्राम ग्रुप के अंदर आप ज्वाइन हो सकते हैं। और चाहो तो आप लोग जो भी लिंक्स दिए गए हैं उनमें आप देख के अपना तैयारी कर सकते हैं। अब बात आता है दोस्तों प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी जो कि करंट अफेयर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। रिसेंट चीफ मिनिस्टर्स और गवर्नर जो भी एंड कैपिटल एंड करेंसीज के बारे में, जितने यूनियन टेरिटरीज हैं, जितने स्टेट्स नए नए फॉर्म हुआ है, उनको आप याद रखिएगा, उनकी रेस्पेक्टिव कैपिटल्स आपको पता होना ज़रूरी है। पहले आप जानते हैं जम्मू एंड कश्मीर स्टेट था, अब वो यूनियन टेरिटरी बन चुका है। और लेह लद्दाख, लद्दाख आप जानते हैं जिसका कैपिटल आज के टाइम पे लेह है दोस्तों। कुछ चीज़ें आप लोगों को पता होनी ज़रूरी है, टोटल नंबर ऑफ़ कैपिटल्स कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ़ स्टेट्स कितने हैं, अगर वो पूछा जाए यूनियन टेरिटरी कितने हैं, इसके लिए आप मेरा प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, पूरा का पूरा देख सकते हैं। अगला बात आता है दोस्तों डांस फॉर्म्स, जैसे कि कथकली हो गए, कथक हो गया, अलग अलग डांस फॉर्म्स आपको पता होना ज़रूरी है। और बहाई डांस कहाँ पे, जैसे कि आप जानते हैं कथक यूपी में होता है, कथकली केरल में होता है, आंध्रा में कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम, ये सब आप जानते ही हैं। इन सब के डांस फॉर्म्स के बारे में और आप लोगों को जैसे कि फेस्टिवल्स के बारे में, कौन सा फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाता है, जैसे कि आप जानते हैं संक्रांति, उगादी आंध्र प्रदेश में मनाए जाते हैं और ऑरेंज फेस्टिवल्स रिसेंटली आप कहाँ पे नागपुर के लिए फ़ेमस है, वहाँ पे काफ़ी ऑरेंजेस फेस्टिवल होता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ पे होता है, अलग-अलग फेस्टिवल्स के बारे में भी हमने प्लेलिस्ट के अंदर दिया है, आप जाके देख सकते हैं। अब बात आता है दोस्तों ऑथर्स, कौन सा किताब का किसने कंपोज किया है, स्पोर्ट्स टर्मिनोलॉजी। स्पोर्ट्स टर्मिनोलॉजी में अलग-अलग जैसे कि कैडी, जो बंदा कैरी करता है बैग को गोल्फ में, उसको कैडी कहते हैं। इस तरह का स्पोर्ट्स टर्मिनोलॉजी, बंकर, चक्कर, ये सब अलग-अलग टर्मिनोलॉजी है। और स्पोर्ट्स प्लेयर्स के बारे में पूछा जा सकता है, उनकी अलग-अलग नाम। रावलपिंडी एक्सप्रेस किसको कहते हैं, पाकिस्तान का फास्ट बॉलर है, शोएब अख्तर को कहते हैं। इस तरह का स्पोर्ट्स प्लेयर्स के बारे में या टेनिस जो भी खिलाड़ी हैं रिसेंटली जिन्होंने जीता है टेनिस के संबंधित टाइटल्स या अवार्ड्स के बारे में पूछा जाएगा, कौन सा कौन सा अवार्ड्स हैं, चाहे परमवीर चक्र हो, पद्म भूषण अवार्ड हो, हर चीज़ आप लोगों को याद रहना चाहिए। बैटल्स के बारे में पूछा जाएगा। अगर ये सब चीज़ें आप लोगों को चाहिए, आप मुझे अपना कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे। बैटल्स एंड अवार्ड्स के बारे में और ट्रॉफीज़ के बारे में दोस्तों इतना अलग-अलग सेक्शंस में आप लोगों को पूछा जाएगा। और ये क्या सेक्शन है क्या है मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आप जाके आराम से जीके कमेंट जीके प्लेलिस्ट के अंदर जा सकते हैं, जहाँ पे आपको ये सब देखने को मिलेगा। और मैथमेटिक्स की बात आता है, अरिथमेटिक के अंदर आप प्रॉफिट एंड लॉस चेक कर लीजिए, टाइम एंड वर्क चेक कर लीजिए, जिनके अंदर काफ़ी सारे सवाल आ सकते हैं। सिंप्लीफिकेशन के बारे में बॉडमास रूल अप्लाई करते हुए, या आप लोग परसेंटेज, परसेंटेज में दे सक-, देख सकते हो, अलग-अलग सब्जेक्ट्स, अलजेब्रा के बारे में कुछ सवाल पूछा जाएगा। और जितने भी मैथमेटिक्स में हमने ऑलरेडी डिस्कस किए गए हैं दोस्तों, H C F and L C M के बारे में, ये सब चीज़ें, इक्वेशन बेस्ड, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस वगैरह, इस तरह का कुछ सवाल आपसे पूछा जाएगा। आप आराम से वैल्यू प्लेस करके फाइंड आउट कर सकते हैं, जो कि अलग-अलग हमने 20 क्वेश्चन पेपर डिस्कस किए, आप जाके प्लेलिस्ट के अंदर देख सकते हैं। अब बात आता है दोस्तों रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग में आपको डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का एक मिलेगा, और एनालॉजी के बारे में जो कि वर्ड हो गया और ऑड वन आउट देखने को मिलेगा। और साथ-साथ आप लोगों को अलग-अलग जैसे कि कैलेंडर के बारे में, टाइम का एंगल फाइंड आउट करने के लिए, ये सब चीज़ें हमने रीजनिंग का प्लेलिस्ट के अंदर डिस्कस किया है। वहाँ जाके आप आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं। सो, आपसे एनालॉजी में वर्ड होता है और साथ में डिजिट होता है और साथ में लेटर होता है। ये सब चीज़ें स्कोरिंग है दोस्तों, आप इनको नज़रअंदाज ना करो। मिरर इमेज आ सकता है, वाटर इमेज भी आ सकता है और क्यूब के बारे में, डाइस, उनके बारे में आपको देखने को मिलेगा। ये सब चीज़ें आप लोगों को प्लेलिस्ट के अंदर कड़क दिया हुआ है, आप प्लीज़ उसमें जाके चेक कर लीजिएगा। अब बात आता है दोस्तों इंग्लिश मॉक्स। जो भी CISF tradesman का प्लेलिस्ट है उनके अंदर हमने 20 मॉक टेस्ट दिए गए हैं और इंग्लिश में आपको पूछा जा सकता है क्लास टेस्ट, या आपसे एक छोटा सा पैसेज देगा उसके बारे में आपको आंसर्स आसानी से मीडियम मॉडरेट लेवल के रहेंगे, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। आप इंग्लिश की मॉक टेस्ट आर्टिकल्स हो गए, प्रीपोजिशंस प्लेसमेंट हो गया, जम्बल्ड सेंटेंसेस हो गए, साथ में आप लोग देखने को मिलेगा जो भी एरर डिटेक्शन होता है उनको आपको आइडेंटिफाई करना होगा उस सेंटेंस में। ये अलग-अलग स्ट्रैटेजी है दोस्तों। ये आप इस 10 दिन में जो भी CISF tradesman का जो लिंक है उनके अंदर आप जो भी वीडियोस देखोगे आपकी कॉन्फिडेंस लेवल अपने आप बढ़ेगा। मुझे नहीं लगता कि ये टेन डेज़ में अगर आप वो वीडियोस देख लोगे सब आपका कवर हो जाएगा। वो मॉक सीरीज़ देख लेना, बीस मॉक्स जो भी दिए गए हैं सब सवाल आप करने की कोशिश करो। और मैथमेटिक्स हो गया, साथ में आप इंग्लिश भी देख सकते हैं। अब बात आता है दोस्तों एडमिट कार्ड के ऊपर आपको क्या-क्या काम करना है। आप लोग एक लाइट कलर्ड बैकग्राउंड फोटोग्राफ आप वहाँ पे चिपकाइएगा और sign in front of the invigilator, वहाँ पे जो भी ब्लैंक दिया गया है उनको आप यहीं से सिग्नेचर करके मत जाइएगा। आपको in front of the invigilator आपको करनी है तो आप वहाँ जाने के बाद आपको ब्लैंक दिखाना है। आप पहले से साइन करोगे तो प्रॉब्लम होगा, वो ब्लैंक दिखाने के बाद वो बोलेगा ठीक है साइन करो, तो साइन वहीं पे करनी है। और वहाँ पे जो भी स्टाफ है उनसे आप प्यार से रहिए और थोड़ा डर के रहिए, वहाँ पे अपना अकड़ मत दिखाइएगा। Must bring documents for the examination centre. आप लोग एग्ज़ाम के लिए जा रहे हो, आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होनी चाहिए। एडमिट कार्ड जो भी रहेगा उस एडमिट कार्ड को आप लेज़र जेट प्रिंटर से प्रिंट आउट ले लीजिएगा। करंट फोटोग्राफ्स आप कैरी कर लीजिए, तीन फोटोग्राफ कैरी कर लीजिए। एक तो आपने चिपका दिया, वही फोटोग्राफ का कॉपीज एक्स्ट्रा आप कैरी कर लीजिए, क्योंकि उनके पास भी कोई ना कोई कॉपी होता है उस पर चिपकाना होता है। और साथ में आधार कार्ड या पैन कार्ड, वोटर कार्ड, इन तीनों में आप अपना स्कूल आईडी मत ले जाइएगा। इन तीनों का ओरिजिनल या इनमें से कोई भी एक ओरिजिनल ले जा सकते हैं। अगर दो है तो दो को ले जाइए। नाम जो है as per the admit card में जो लिखा है वही नाम होना ज़रूरी है। अलग अलग नाम है, जैसा आपका सरनेम अगर ऐड हो गया तो नहीं चलेगा। आप जो नाम उसके अंदर दिया गया है वही नाम होनी चाहिए और साथ में एक उनका ज़ीरॉक्स भी ले जाइएगा, क्योंकि कभी-कभी उनका ज़ीरॉक्स मांगते हैं। उस टाइम पे आप कोई भी ज़ीरॉक्स सेंटर के पास जाके ले जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको लगता है कि ज़ीरॉक्स की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली आप अपना ओरिजिनल आईडी दिखा के अंदर जा सकते हैं। और आपको एग्जामिनेशन के बीच में भी आपसे पूछा जाएगा कि आपका ओरिजिनल कहाँ है। और साथ में पेन जो है ब्लैक, ब्लैक पेन या ब्लू पेन ले जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ब्लैक या ब्लू पेन ले जाइए, दोनों ले जाइए, नो प्रॉब्लम, क्योंकि वहाँ पे बबलिंग की ज़रूरत पड़ेगी आपको। चाहे ब्लैक पेन से करना हो ब्लैक से कर लीजिए, लेकिन आप जेल पेन ना ले जाइए। जेल पेन आपको, जेल पेन ले जाने से क्या होगा, जेल पेन ले जाने से वहाँ पे दिक्कत होगी। वो दिक्कत ये है कि वो जेल से आपका पेपर फट जाएगा। तो ठीक है, आप जेल पेन ना ले जाइए। और पेंसिल और इरेजर, अब पेंसिल किसी लिए जो पेपर वो देंगे वो लोग कहेंगे कि इसको मत ले, इसको वापस देना है। जो पेपर आपको वापस दे देंगे, आप बहुत ही इम्पोर्टेंट है दोस्तों, वो पेपर वापस दे देंगे। और आप लोग याद रखिएगा, वो पेपर अगर वापस दे देंगे तो फिर आपके पास नहीं रहेगा। तो अगर कोई भी क्वेश्चंस बाहर आते हैं तो मेमोरी बेस्ड में हम डिस्कस करेंगे, बच्चों से हम डिस्कस करेंगे जो भी मेमोरी बेस्ड है। और आप लोग ये जो भी सवाल आप आए अपना टॉपिक वाइज आपसे सवाल पूछा जाएगा, हम पेपर सॉल्व करेंगे। और ऑल ओवर इंडिया पेपर जो है अलग-अलग सेट्स होंगे, तो डिपेंड करता है सवाल क्या पूछा गया, उस दिन हम डिस्कस करेंगे क्या-क्या सवाल आए थे। और मुझे लगता है कि all over India same question paper होंगे। और उस टाइम पे आप पेंसिल से उस क्वेश्चन पेपर पे छोटा-छोटा टिक करके एक साथ बबल कर लीजिएगा। आप एग्जामिनेशन में जब बैठते हो तो उसका जो भी बबलिंग शीट है आप साइड में रख दीजिएगा। सबसे पहले जो भी सौ सवाल है उनको आप देखने की कोशिश करिए। जो जो आता है छोटा सा धीरे धीरे से अपना पेंसिल से लेके लाइट टिक मारते जाइएगा। अगर वो क्यों इसके अंदर लिख रहे हो बोलते हो तो फिर आप इसको मिटा सकते हैं। सो इसीलिए हम पेंसिल ले जाना ज़रूरी है, क्योंकि आपका जो भी आंसर आते हैं वो पूरा का पूरा आप टिक करीजिए। टिक करने के बाद उसके बाद एक एक साथ बैठ के फटाफट जो जो टिक किया आपने उस जो भी पेपर बबलिंग शीट दिया गया एक साथ आप बबल कर लीजिएगा। देन जो जो टिक नहीं किया है, जिनको लगता है कि आप कर सकते हैं, उनको आप आराम से करके सीधा बबलिंग कर लीजिए, उस पर टिक मार के आराम से बबलिंग कर सकते हो। तो डिपेंड करता है कि आपको जो जो पहले आता है, चाहे मान लो सौ में से आपको मतलब पचास सवाल आता है, जो पचास आपने टिक किया उनको पचास कड़क अच्छी तरह से आप उनकी जगह बबलिंग कर लीजिए। तो आपके पास पैंतीस मिनट का जो भी टाइम है, जैसे कि मतलब आपका आधा टाइम ख़त्म हो गया और एक घंटा ख़त्म हो गया, मतलब ये जितने भी मैं आता हूँ सब मैंने कर लिया, बबलिंग कर लिया। देन आपको जो बचा हुआ टाइम में क्या करना है, बाकी जो सवाल है उनको करने के बाद सेम टाइम बबलिंग कर लीजिएगा। जो जो आता है उनको आप करने के बाद मैथमेटिक्स हो गया चाहे रीजनिंग हो गया, उनको सेम टाइम बबलिंग कर लीजिए। लेकिन सबसे पहले आप जीके देख लीजिए और उसके बाद इंग्लिश देख लीजिए, then you come to reasoning या मैथमेटिक्स। रीजनिंग मैथमेटिक्स में जो लास्ट में आता है उसको जब करने के बाद फटाक से आप आराम से बबलिंग कर सकते हैं। आप ये मत करिए एक सवाल आपने किया इधर बबलिंग कर दिया, दूसरा सवाल किया इधर बबलिंग कर दिया, ऐसा नहीं करिए। सबसे पहले जो भी आपने बबलिंग स्टार्ट किया है उसको पहले ख़त्म कर दीजिए, तभी ये एक स्ट्रैटेजी होता है। बबलिंग जो है सबसे पहले नहीं करना चाहिए। जो भी आपने देखा है उस बुकलेट के अंदर उसको टिक मार के सब सौ सवाल देखने की कोशिश करिए। आपको पूरा का पूरा पेपर एक बार देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मुझे इसमें से कम से कम साठ के ऊपर सवाल आते हैं, तो उन साठ का कम से कम गन शॉट आप मार्क्स करेक्ट लेने की कोशिश करिए। नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदा है और नुकसान भी है। सभी लोगों के साथ यही हो रहा है, तो आप लोगों को आराम से इसमें जितने भी मार्क्स है वो पूरा का पूरा आपका देख सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें हैं दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स चाहिए, उसका लिंक्स वगैरह चाहिए, आप मुझे कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे, हम आपको भेज देंगे बाय व्हाट्सएप। और ज़ीरॉक्स पेपर्स आपको अगर चाहिए, चाहे एस एस जी डी का हो, चाहे सी I S F का हो, चाहे बी एस एफ के हो, सब के लिए काम होगा। और ये हम आपको बाय पोस्ट भेज देंगे। और इनका सबका एक्सप्लेनेशंस भी आप देख सकते हैं अपना यूट्यूब के अंदर। द बेस्ट मटेरियल हम आप लोगों को दिया जाएगा। अगला देखिए दोस्तों, मस्ट रिमेंबर थिंग, आप लोग हैंकी कड़क लेके जाइएगा, टिश्यू भी साथ में अगर ले जाए तो ले जा सकते हो। हैंड्स को वॉश कर लीजिएगा, सैनिटाइज कर लीजिएगा। स्टाफ को बताइएगा अगर आपको काफ एंड कोल्ड हो जाता है, फीवर हो जाता है तो। और किसी बंदे को अगर फीवर हो गया या काफ कर रहा है, वो खांस रहा है, वो कुछ अलग बिहेव कर रहा है, तो आप बता सकते हैं स्टाफ को। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप अगर किसी बंदे को प्रॉब्लम है तो आप बताना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आजकल कोरोना का सिचुएशन है तो आप लोग इसको याद रखिएगा। और आप तीन चार दिन का लेके जाइए, जहाँ भी जा रहा है आप पैसा अच्छी तरह से लेके जाइएगा ट्रैवलिंग वगैरह के लिए, वहाँ पे स्टे करने के लिए। और मैं तो एडवाइस करूँगा कि आप एग्जामिनेशन सेंटर के सुबह मत जाइएगा, रात में ही पहुँच जाइएगा, ताकि वहाँ पे कहीं ना कहीं लॉज में रेस्ट कर लीजिए। सुबह सुबह आप लॉज से निकल जाइए, मतलब एक दिन पहले जाने की कोशिश करिए। अगर कल सुबह एग्ज़ाम है तो ये ज़रूरी नहीं कि आपको चार बजे बस उतर रहे हो या ट्रेन उतर रहे हो, ऐसा कंडीशन मत रखिएगा। कभी भी लेट हो सकता है, आप एग्जामिनेशन सेंटर नहीं पहुंच पाएंगे। अब बात आता है दोस्तों स्ट्रिक्ट रूल्स। वहाँ पे कॉर्डियल होना ज़रूरी है, जहाँ पे आप जाओगे वहाँ पे आप कॉर्डियल रहिए और डोंट बी जोवियल और डोंट डू मंकी एक्ट्स. वहाँ बंदर की तरह वहाँ पे कूदने की मत कोशिश करो और हंसने की ज़्यादा वहाँ पे जोवियल होने की मत करो और वहाँ पे चिट चैटिंग मत करो, क्योंकि वहाँ पे ऐसे करेंगे तो ऑब्जर्व करेंगे तो आप लोगों को बाहर कर दिया जाएगा। अननेसेसरी किसी और से बात मत करो और किसी को हेल्प करने की कोशिश भी ना करो। आप मुंडी मत हिलाओ, अगर मुंडी हिलाओगे कोई और बंदा आपको देखेगा, आपसे पूछेगा तो आप ना नहीं कर पाओगे। तो मुंडी मत हिलाओ, बस आपने आराम से अपना काम करते रहो, अपना एग्ज़ाम लिखते रहो। एग्ज़ाम लिख ख़त्म भी हो गया तो उधर इधर मत देखो, आप आराम से अपनी उस पर क्वेश्चन पेपर पे ध्यान दो और चुपचाप आप बाहर निकल जाओ। वहाँ पे अगर मुंडी हिलाया और किसी और को देखा और हेल्प किया, आपको बाहर कर देंगे। अगर आपको कोल्ड वगैरह है उसको आप अच्छी तरह से जो भी मेडिसिन लेना है ले लीजिए और उसके संबंधित जो भी आपको लेके जाना है लेके जाइएगा। और मास्क कंपलसरी ऑलवेज पहन के रहिएगा। आपको एग्जामिनेशन के सेंटर के अंदर आपको कंटिन्यूस मास्क पहनना ही है। अगर आप मास्क नहीं पहनते हो तो वहाँ पे डंडा लात पड़ेगी। सो ग्लव्स ज़रूरत नहीं है, एग्जामिनेशन लिखते वक्त आपको ज़रूरत नहीं है। हैंड सैनिटाइज़र्स पक्का आप हैंड सैनिटाइज़र ले जाइए, आपको मना नहीं करेंगे। आप चाहो तो बीच बीच में एग्जामिनेशन में अपना हैंड सैनिटाइज कर सकते हैं और मास्क बिल्कुल ना निकालिएगा। और प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और टेलीग्राम में भी आप ज्वाइन हो सकते हैं, डिफेंस आईसीटीए या CISF tradesman की टेलीग्राम में आपको आराम से देखने को मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर हमने डिस्कस करने की कोशिश की है। अब CISF की तैयारी करना हो तो क्या-क्या प्लेलिस्ट देखना है। CISF playlist का एक वीडियो बनाया हुआ है, वो आप देख लीजिएगा। रीजनिंग प्लेलिस्ट है वो भी देख लीजिएगा। और CISF के अंदर 20 मार्क्स इंग्लिश का है वो देख सकते हैं। और इंग्लिश प्लेलिस्ट में एडिशनल देखना है तो देख सकते हो। जी के प्लेलिस्ट है, अलग-अलग सब्जेक्ट टॉपिक वाइज दिया गया है, उसको देख लीजिएगा। और मैथमेटिक्स का प्लेलिस्ट भी हमने वहाँ पे सेपरेट दिया है, आप मैथमेटिक्स की सेपरेट वीडियोस आप देख सकते हैं। लैंग्वेज का प्रॉब्लम हो सकता है, कहीं-कहीं मैंने तेलुगु समझाया है, नो प्रॉब्लम। आप कंटेंट पे जाओ, मैटर पे जाओ, आप चाहो तो आराम से देख सकते हो।
अगर ज़ेरॉक्स पेपर चाहिए आपको बाई पोस्ट भेजा जाएगा, आपको बाई पोस्ट आपको दिया जाएगा। अगर आपको प्रिपरेशन करनी है, आप इस हिसाब से जो कि टाइमिंग आप देख सकते हैं, पाँच बजे उठिए और फाइव फिफ्टीन से सात बजे तक स्टडी कर लीजिए, सात से लेकर साढ़े सात बजे अगर योगा एंड एक्सरसाइज करना है तो कर सकते हो, या साढ़े सात से लेकर नौ बजे तक ब्रेकफास्ट कर लो, या नहा धो लो, कुछ भी कर लो। अब बाकी इस हिसाब से आप सेटअप कर लीजिएगा जिस हिसाब से आपको पढ़नी है। वो ये एक जस्ट एग्जाम्पल दिया आप लोगों को कैसे हिसाब से सुबह पाँच बजे से लेकर रात में दस बजे तक किस हिसाब से पढ़नी है, एक छोटा सा एग्जाम्पल है। अगर आप क्वालिफाई हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर क्वालिफाई नहीं हो जाता है तो कोई टेंशन मत लो। काफ़ी एग्ज़ाम्स है एसएससी लेवल के और इंडियन रेलवेज़ के, ये एसएससी सीएचएसएल है और एमटीएस भी अभी आने वाला है और साथ में एसएससी जीडी भी आने वाला है। ये सब आप लोग एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी गाइडलाइन चाहिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, हम आपको पूरी गाइडलाइंस हम आपको दे देंगे, क्वेश्चन पेपर्स के साथ साथ डिस्कस करके हम आपको हेल्प करेंगे। बस दोस्तों ये कुछ इन्फॉर्मेशन हम आपने प्रोवाइड किया है, इनमें अगर कुछ भी आपको डाउट होता है आप मुझे कॉल कर सकते हैं। If you have any queries you free to call, और आप मेरा व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हैव ए गुड डे दोस्त, and share it your friends. Best of luck for your exams. और क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे उसी दिन 21 तारीख को। आप मुझे उस क्वेश्चन पेपर का जो भी क्वेश्चंस याद किए हैं उनको आप याद करके आप मुझे व्हाट्सएप करिएगा। हैव ए गुड डे दोस्त, हैव ए ग्रेट लाइफ। ये मत सोचना कि तुम सिलेक्शन नहीं हुआ तो कुछ नहीं हो सकता, बहुत ऑप्शंस है, बस मेहनत की ज़रूरी है।